हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। सात अक्टूबर से जब से Israel और Hamas वॉर में आते हैं तब से China बेहद इंटरेस्टेड है कि वो Israel और Hamas के बीच में सीज फायर करवा सके। अगर China बाई चांस Israel और Hamas के बीच में सीज फायर करवा पाता है तो ये China के पर्सपेक्टिव से बहुत ही अच्छी बात होगी, जहां पे जियोपॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पे China का इमेज काफी बढ़ेगा और वहीं उसके साथ यूएस का जो हेजिमनी है उसको धक्का पहुंचेगा और यूएस का जो ग्लोबल इमेज है एज एन Mediator उसे भी कहीं ना कहीं कुछ नुकसान तो डेफिनेटली पहुंचेगा। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कुछ रीसेंट एग्जाम्पल की मदद से कि क्या China सच में केपेबल है Hamas और Israel के बीच में सीज फायर करवाने के लिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। China के फॉरेन ministry ने ऑफिशियली 19 मार्च को यानी कि बीते रोज ये कहा कि उनके एक डिप्लोमेट जिनका नाम Wang है वो Hamas के एक टॉप लीडर जिनका नाम इस्माइल है उससे Sunday को Qatar में मिलते हैं। Sunday यानी कि मार्च 17 को वो Qatar में मिलते हैं। हालांकि इस मीटिंग के बारे में ऑफिशियली बहुत कुछ नहीं बताया गया क्योंकि ये एक ऑनगोइंग प्रोसेस है और ये वॉर लाइक सिचुएशन में अभी है, तो इसके बारे में कोई भी देश बढ़ चढ़कर नहीं बताना चाहेगा कि किन शर्तों पे सीज फायर को किया जा रहा है या करने की बात की जा रही है। सात अक्टूबर को Hamas Israel पे अटैक करता है, जिसमें कि कुछ 1200 इजरायलीज मारे जाते हैं और कुछ 250 के आसपास को हॉस्टेज बनाया जाता है। वहीं रिटेलिएशन में Israel गाजा पे अटैक करता है, जिसमें कि अब तक बत्तीस हजार पैलेस्टीनियन मारे जाते हैं, जिसमें कि ऑफिशियली ये कहा जा रहा है कि टू थर्ड उसमें बच्चे और महिलाएं हैं। वहीं पे इजरायली मिलिट्री का ये क्लेम है कि वो बहुत सारे Hamas के फाइटर को मारे हैं। Hamas के बारे में China ने ऑफिशियली कभी ये नहीं कहा है कि Hamas एक terrorist organization है। वहीं पे दूसरी तरफ यूएसए या तकरीबन तकरीबन सभी वेस्टर्न कंट्रीज ये मानते हैं कि Hamas एक terrorist organization है। वहीं पे अगर एज एन इंडियन हमें Israel और पैलेस्टीन के बीच में रिलेशन को समझना है तो हमें सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि Israel एज एन कंट्री का फॉर्मेशन कैसे हुआ था, किन शर्तों पे हुआ था। और China के multiple high level diplomats Israel से या पैलेस्टीन या Qatar या इजिप्ट के जो डिप्लोमेट्स हैं उनसे मिल रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से Israel और Hamas के बीच में सीज फायर करवाया जाए, या एटलीस्ट China ये चाहता है कि ये जब सीज फायर डिक्लेयर हो तो कहीं ना कहीं China एज एन कंट्री का नाम होना चाहिए उस डिक्लेरेशन में, जहां पे ये बताया जाए कि China ने एक बहुत ही एक्टिव रोल प्ले किया इस सीज फायर में। अब क्योंकि Israel के ऊपर अटैक किया गया था इसलिए Israel ये चाहेगा कि पूरा दुनिया बढ़ चढ़कर Hamas को एज अ terrorist organization कहे, लेकिन वहीं पे China ये कोशिश कर रहा है कि वो Israel और Hamas के बीच में या Israel और पैलेस्टीन के बीच में अपने आप को एक बहुत ही न्यूट्रल तरीके से रिप्रेजेंट करे। अगर China बाई चांस किसी भी तरीके से अगर ये दिखाता है कि वो न्यूट्रल नहीं है तो जो पूरा सीज फायर का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस में China को अपर हैंड नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑफिशियली अब तक China ने कभी ये एक्सेप्ट नहीं किया है कि Hamas एक terrorist organization है और उसके मल्टीपल ऐसे स्टेटमेंट है जहां पे China Palestine को सपोर्ट करता है और इनफैक्ट 7 अक्टूबर को जो Hamas के द्वारा अटैक किया गया था, उसके भी बारे में China ऑफिशियली ये कहता है कि उसके पीछे का जो वजह है वो Israel है। लेकिन उसके बावजूद भी पिछले साल मार्च अप्रैल के महीने में China सक्सेसफुली सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में मीडिएट करवा पाता है। और जब ये न्यूज़ पब्लिक डोमेन में आता है तो ये सच में जो यूएस हैं या वेस्टर्न कंट्रीज हैं, उनके पर्सपेक्टिव से ये अच्छा न्यूज़ नहीं था। इनफैक्ट इंडिया के पर्सपेक्टिव से भी ये अच्छा न्यूज़ नहीं था, क्योंकि सऊदी अरेबिया और ईरान दोनों एक आर्च राइवल हैं और बहुत हद तक अभी भी जो एक्सपर्ट है उनका ये मानना है कि सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टैब्लिश तो हुए हैं, लेकिन दोनों देश अभी भी अपने आप को बहुत ही सस्पिशियस तरीके से देखते हैं। सऊदी अरेबिया बहुत ही क्लोज है यूएस का, ईरान के ऊपर सैंक्शन लगाया गया है यूएसए और Israel के द्वारा। ईरान चाहता है कि वो न्यूक्लियर वेपन को डेवलप करे और अगर by chance Iran nuclear weapon को डेवलप कर पाता है तो उससे कम से कम तीन देशों को तो खतरा होगा ही होगा। एक तो यूएस है, दूसरा Israel है और तीसरा सऊदी अरेबिया है। और उसके अलावा मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में जिस तरीके से China का इन्वेस्टमेंट है ईरान में, इराक में, ईरान एक सैंक्शन कंट्री है जहां से China बढ़ चढ़कर ऑयल परचेज करता है और ये बात सभी को पता है, इनफैक्ट यूएस को भी पता है, लेकिन यूएस किसी भी तरीके से China को रोक नहीं पा रहा। और उसके बाद जिस तरीके से यूएसए इन्वेड करता है इराक को, इराक का जो गवर्नमेंट था उसको ख़त्म करता है और बिना किसी इफेक्टिव गवर्नमेंट को वहाँ पे फॉर्म किए वो वहाँ से निकल जाता है। उस पूरे सिचुएशन का फ़ायदा उठाता है China और मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में, खास करके इराक में China इन्वेस्टमेंट करता है अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत स्कूल, कॉलेजेस, ब्रिज वगैरह बनाते हैं और ईरान से, इराक से सस्ते ऑयल को China अपने देश में मंगाता है। तो इन अ वे अगर हम ये कहें कि China हर हर उस देश के साथ अपने क्लोजनेस को बढ़ा रहा है जिस देश के साथ यूएस के रिलेशन खराब हैं, तो गलत नहीं होगा। और इनफैक्ट बीते कुछ सालों में जिस तरीके से यूएसए को वीक लीडर्स मिले हैं जो टाइम पे इफेक्टिव डिसीजंस नहीं ले सकते हैं, जो Israel और Hamas के बीच में वॉर को नहीं रुकवा सकते हैं या यूक्रेन और रशिया के बीच में वॉर को नहीं रुकवा सकते हैं, तो ये सब भी बहुत बड़े बड़े वजह है कि क्यों China का बीते कुछ सालों में as an global super power की तरह वो निकल के आया है। बहुत सारे एक्सपर्ट जो प्रो इजरायली हैं या यूएस के काफ़ी क्लोज में हैं, वो ये चाहते हैं कि China ऑफिशियली ये डिक्लेयर करे कि Hamas एक terrorist organization है, क्योंकि China के फॉरेन मिनिस्ट्री के द्वारा मीटिंग्स आफ्टर मीटिंग्स किए गए हैं जहां पे वो पैलेस्टीन के हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स या लीडर से मिले हैं। तो इन्हीं सब बीच में China अपने आप को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से ये दिखा रहा है कि वो Israel और पैलेस्टीन के बीच में एक टू स्टेट सोल्यूशन चाहता है और वो साथ में ये भी चाहता है कि किस तरीके से इस वॉर को जल्द से जल्द रोका जाए ताकि जो कॉमन सिविलियंस है उनकी जान और ना जाए। अगर इन अ वे किसी भी तरीके से China Israel और Hamas के बीच में सीज फायर करवा पाता है तो वो डेफिनेटली यूएसए के हेजिमनी को चैलेंज करेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.